नमस्कार आप देख रहे हैं संसेट टेलिवीजन का विशेश कारिकरम नैशनल इवेंट्स और मैं हूँ आपके साथ मुहमत फातेह टीपू उपराश्पती जगदीब धन्खड के निमंतर पर हरियाना के हिसार से आए किसानों ने आज संसर्भवन का भ्रमण किया और उपराश्पती से मुलाकात की उपराश्पती ने किसानों से बाचीत के दौरान कहा कि दुनिया में सबसे बड़ा वैपार क्रिशी उत्पादन का है उन्होंने कहा कि केवल खेती नहीं बलकि क्रिशी उत्पादों के वैपार में भी किसानों को दिल्चस्पी लेनी चाहिए उन्होंने कहा कि किसान की मंडी के अंदर दुकान भी होनी चाहिए और किसान के बच्चों को वैपार में पढ़ना चाहिए दुनिया में सबसे बड़ा व्यापार कर्शी उत्पादन का है गेव, बाजरा, चावर, डाल, सबजी, दूद, सब कर्शी का है और किसान इसको पैदा करता है और मेहनत करके करता है पसीना निकालकर करता है सरकार ने किसान के लिए एक पी-एम किसान समान किया है साल में तीन बार दो-दोजार रुपी आते हैं पर यह तो व्यापार है ने एक हमा किसान की दिल्चस्पी कुनी है होनी चाहिए किसान का मंडी के अंदर दुखान भी होनी चाहिए किसान के टावरान है एक व्यापार में पढ़नू चाहिए दूद की बात देखो आपन दूद ने ज्यादा हो ज्यादा देई बना लें गनू जोर करा तो चाह बना लें वह आगे कुन जावान है ने पनीर म्रावन की सोचा ने और आगे की बात सोचा टाइम आगो सोचनू चाहिए आज के दिन खूब पढ़ा लिखेडा लोग मोटा मोटा लोग करोडा की तंख्या जिनन मिले है वह आपकी नोकरी छोड़के यो व्यापार करें उपराश्पती ने किसानों से कृषी की उतपादन से जुड़े व्यापार करने और अपने उतपादन में वेल्यू एड़ करने की सलाह दी किसान को जो उतपादन है वेल्यू करमा आपकी में एड़ कुण करा दूद हूँ पनीर कुण मनावागा चास ने करके बेचा कुण का गए दूद के पैकेजिएं कुण कराँगा और यह भिक्र हैं शहर में पैकेज दूद में लगो पैकेज दही में लगो दही ने स्वीटन कर दिगा दही कमा पनीर भी डाल दिगा कई चीज डाल दिगा आपको उन कर लिया यह करनों बहुत आसान है सरकार की बहुत निती है दस किसान एक साथ मिल जाँगा तो पैकेज दूद बहुत आसान हो जाए टाबरानी बात में लगाओ तीसरी बात सर्शियों आपना ठी हो है गेंव आपना ठी हो है बाज़र आपना ठी हो है सब चीज हो है पर सर्शियों को तेल आपको निकाला सर्चों को तेल कोई और ही निकाला है बनने भी निकालन दो पर आपना क्यों को निकाला आजकल तो भूत आची आची व्योस्ता है दूसरा जो नई चीज बन रही है गेउं की आपना तो बनावाई को नहीं अंसा चीजा में पढ़नू चाहे पूरी दुनिया आज के दिन एक चीज सोचा है कोई कितनों बड़ो हो खातों पितों हो बड़ो आदमी हो कि भाई मने दूद सही मिल जा वो मन सही दूद करें तरसा है और सबजी मने बिना पेस्टिसाइड के मिल जा यह तापाई करा पूर्धार मंतरी नरेंद्र मोदी आज महराश्ट के नासिक में 27 वे राष्टिय युवा महसों में शामिल हुए पूर्धार मंतरी ने स्वामी विवेका नंद के जन्म दिन पर महराश्ट के नासिक में राष्टिय युवा महसों को संबोधित किया प्रधान मंतरी नरेंद्र मुदी ने कहा कि आज का ये दिन भारत की युवा शक्ति का दिन है ये दिन उस महापुरुष को समर्पित है जिन्होंने गुलामी के कालखंड में भारत को नई उर्जा से भर दिया था प्रधार मंत्री ने कहा कि देश के रिशियों मुनियों संतों से लेकर सामानने मानवी तक सभी ने हमेशा युवा शक्ति को सर्वो परी रखा है आज भारत एक से बढ़कर एक इनोवेशन कर रहा है आज भारत record patent file कर रहा है आज भारत दुनिया का बड़ा manufacturing hub बन रहा है इसका आधार भारत के युवा है भारत के युवाओं का सामर्थ है साथियों समय हर किसी को अपने जीवन काल में एक सुनहरा मोका जरूर देता भारत के युवाओं के लिए समय का वो सुनहरा मोका अभी है अमरुत काल का ये काल खंड है आज आपके पास मोका है इतिहास बनाने का इतिहास में अपना नाम दर्ज कराने का आप याद करिए आज भी हम सर एम विश्वे सरया की याद में इंजिनियर्स डे मनाते हैं उन्होंने उन्निस्वी और बारवी सताब दिमें अपना जो इंजिनियरिंग कौशल दिखाया उसका आज भी मुकाबला मुश्किल है आज भी हम मेजर ध्यान्चन को याद करते हैं उन्होंने होकी की स्टीक से जो जादू दिखाया वो आज तक लोग भूल नहीं पाए प्रधान मंतरी नरेंदर मुर्दी ने कहा कि समय हर किसी को अपने जीवनकाल में एक सुनहरा मौका जरूर देता है भारत के युवाओं के लिए वो सुनहरा मौका अभी है अमरित काल का ये कालखंड है आज आपके पास मौका है इतिहास बनाने का इतिहास में अपना नाम दर्ज कराने का उन्होंने कहा कि ऐसा काम करिये कि अगली शताबडी में उस वक्त की पिड़ी आपको याद करें भारत दुनिया की तौप फायू इकोनोमे में आया है तो इसलिए भारत के युवाओं की ताकत है आज भारत दुनिया के टौप फ्री स्टार्ट अप इकोसिस्टिम में आया है तो इसके पीछे भारत के युवाओं की ताकत है आज भारत एक से बढ़कर एक इनोवेशन कर रहा है आज भारत रिकॉर्ड पैटेंट फायल कर रहा है आज भारत दुनिया का बड़ा मैनुफेक्टरिंग हब बन रहा है तो इसका अधार भारत के युवाओं है भारत के युवाओं का सामर्थ है इस असर पर प्रधार मंतरी नरेंद्र मोदी नासिक में स्वामी विवेकांदन निसमारक पहुचे यहां उन्होंने स्वामी विवेकांदन को फूल अर्पित कर शद्धानजली अर्पित की हर साल 12-16 जनवरी तक युवा बहुत सो का आयोजन किया जाता है 12 जनवरी को सौमी बेवे का नजैन्टी के आसर पर इस बहुत सो की शुरुआत की जाती है परदार मंत्री नरेंदर मुदी ने काला राम मंदिर का दौरा किया और पूजा अरचना की प्रधान मंतरी ने काला राम मंदिर में वार्ड येंदर बजाया उन्होंने कहा कि वो दिव वाता वरण से अविश्वस्निय रूप से धन्न मैसूस कर रहा हूँ प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने नासिक में श्री राम कुंड के भी दर्शन किये उन्होंने वहाँ पूजा अरशना भी की प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने आज इस्टन फ्री वे के औरेंज गेट को मरीन ड्राइफ से जोडने वाली भूबिगत सड़क सुरंग की आधार शिला रखने और अन्हे कई विकास पर योजनाओं का उद्गाटन करने के लिए नवी मुंबई में आयोजित एक सावजरिक कारिकरम में शामिल हुए इस मौके पर प्रधान मंतरी ने कहा कि आज एक तरफ गरीब का जीवन बहतर बनाने के लिए महा अभिहान है तो दूसरी तरफ देश के कोने कोने में चल रही महा पर योजनाएं हैं वो अटल पेंशन योजना भी चला रहे हैं और अटल सेतों भी बना रहे हैं वो आयुश्मान भारत योजना भी चला रहे हैं और वंद्रय भारत अम्रित भारत ट्रेनें भी बना रहे हैं। वो पी-म किसान सम्मान निदी भी दे रहे हैं और पी-म गति शक्ती भी बना रहे हैं। इन दस तो मैं देष ने अपने सपनों को सच होते देखा है अपने संक्रप को सिद्धियों में बदलते हुई देखा है अटल सेतु इसी भावना का प्रतिमीम है युवासाथियों के लिए ये नया विश्वास लेकर आ रहा है उनके बैतर प्रुष का रास्ता अटल सेतु जैसे आदूने की इंट्रसक्तर से होकर ही गुजरता है अटल सेतु विक्सित भारत की तस्वीर है विक्सित भारत कैसा होने वाला है उसकी एक जलक है विक्सित भारत में सब के लिए सुविदा होगी सब की समुरुद्धी होगी गती होगी प्रगती होगी विच्छित भारत में दूरिया सिम्टेगी देश का कौना कौना जुडेगा जीवन हो या आजीवी का सबकोच निरंतर बिना रुकावट के चलेगा यही तो अटल से तुका संदेश है मेरे परिवार जनो बिते दस वर्षों में भारत बदल गया ह है इसकी चर्चा खुब होती है बढ़ले हुए भारत के तस्वीर तब और साब हो जाती है जब हम दस वर्ष के पहले भारत को याद करते हैं दस साल पहले हजारों लाखों करोर रुप्य के मेगा स्कैम्स की चर्चा होती है आज हजारों करोर रुप्य के मेगा प्रोजेक्ट के पुरे होने की चर्चा होती है सुसासन का इस संकल्प देश भर में दिख रहा है देश ने नौर्ड इस्ट में भुपेन हजारी का सेतू और बोगी बिल ब्रीज जैसे मेगा प्रोजेक्ट पूरे होते देखा है आज अटल टनर और चेनाप ब्रीज जैसे प्रोजेक्ट ही चर्चा होती है आज एक के बाद एक बनते एक्ष्प्रेजवे की चर्चा होती है आज हम बारत में आदूनिक और बवे रेल्वे स्टेशन बनते देख रहे हैं इस्टन और वेस्टन फ्रेट कोरिडर रेल्वे की तस्वीर बदलने वाले हैं बंदे भारत नमो भारत अमरुत भारत ट्रेनों सामान जन के इसेफ़र को आसान और आजूरिक बना रही है प्रधानमंद्री नरेंदर मोदी ने कारिक्रम में इस्टन फ्रीवे के ओरेंज के औरेंज गेट को मरीन ड्राइव से जोड़ने वाली भूविगर्द सड़क सुलंग की आधार्शिला रखी परधानमंत्री नरेंदर मोदी ने औरल रेलवे स्टेशन से खार कोपर तक चलने वाली 이 एम्यू ट्रेन को हरी जण्डी भी दिखाई इसके अलावा परधानमंत्री नरेंदर मोदी ने नमो महिला साशक्ती करन अभियान का शुभारम किया और हित ग्रहयों को चिक वित्रित किये प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने आज नवी मुंबई में अटल सेतु का उद्गाटन किया लगबख 17,840 करोन रुपए की लागत से बना अटल सेतु भारत का सबसे लंबा पुल है जो देश का सबसे लंबा समुद्री पुल भी है ये पुल लगबख 21,8 किलो मीटर लंबा है और 6 लेन वाला है जो 16,5 किलो मीटर लंबा समुद्र के उपर और लगबख 5,5 किलो मीटर जमीन पर बना है प्रधान मंतरी ने अटल सेतु प्रदरशनी का निरिक्षण किया बाद में सारवजनिक कारिकरम में प्रधान मंतरी नरेंद मूदी ने कहा आज का दिन मुंबई और महराष्ट के साथ ही विकसित भारत के संकल्प के लिए एतिहासिक है आज दुनिया के सबसे बड़े पुल में एक अटल सेतु देश को मिला है आज का ये कारिकरम संकल्प से सिध्धि का प्रमार है अटल सेतु युवासाथियों के लिए नया विश्वास लेकर आ रहा है उनके बेतर भविश्य का रास्ता अटल सेतु जैसे आधोनिक आधार भूर स्थर रशना से होकर गुजरता है अटल सेतु विकसित भारत की तस्वीर है विकसित भारत में सब के लिए सुईधा गती प्रगती होगी आध दुनिया के सबसे बड़े श्रीव भीज में से एक ये विशान अटल से तु देश को मिला ये हमारे उस संकल्प का भी प्रमान है कि भारत के विकास के लिए हम समंदर से भी टकरा सकते हैं लहरों को भी चीन सकते हैं आज का एकारकम संकल्प से सिद्धी का भी प्रमान है मैं 24 दिसंबर 2016 का दीन नहीं भूल सकता जब मैं मुंबई ट्रांस हर्बर लिंग अटल सेतु के सिलान्यास के लिए हाँ आया था तब मैंने छट्रपती सिवाजी महाराज को नमन करते हुए कहा था कि लिख कर रखिये देश बदलेगा भी और देश बड़ेगा भी जिस व्यवस्ता में सालों साल काम लटकाने की आदत पड़ गई थी उससे देश वाज्यों को कोई उमीद बची नहीं थी लोग सोचते थे कि उनके जीते जी बड़े प्रोजेक्ट पुरे हो जाएं यह मुश्किली है और इसलिए मैंने कहा था लिख कर रखिये बेश बदलेगा और जरूर बदलेगा यह तब मोदी की गारंटी थी और आज मैं चत्रपती सिवाजी माराथ को फिर नमन करते हुए मुंबरा देवी को नमन करते हुए सिद्धी बिनाई जी को प्रणाम करते हुए यह तल से तू मुंबई करों को देश के लोगों को समर्पित कर रहा हूँ लोकसभाद्यक्षोम बिरला ने संसरी एक शेत्र बुडी के गुडली गाउं में आयोजीर विकसित भारत संकल्प यातरा शिविर में ग्रामिनों से समवाद किया उनसे कहा कि विकसित भारत के संकल्प की सिद्धी के लिए आउश्यक है कि प्रतेग भारतीय देश की प्रती करतव्यों और दायतों को पूरा करें लोग सभाद्यक्षन अधिकारियों और समाजिक कारेकरताओं को आखवान किया कि वो प्रतेग पात्र विक्ति को केंद्र और राज्य सरकार की योजनाओं से लाभानवित कराएं युवाओं से कहा कि वो अपने कौशल को निखारते हुए विभिन योजनाओं से रिड़ प्राप्त कर आत्र निर्भर बने वेस्वालम भी बने तभी देश आत्र निर्भर बनेगा संसरीय शेतर कोटा में कोटा जंक्शन वर डकनिया तलाव रेलवे स्टेशन के पुनर विकास कारे का आउलोकन कर अधिकारियों से निर्माल कारे की प्रगति की जानकारी ली उनसे उपलब्द शेतर का सरवशेष्ट उपयोग करते हुए दोनों स्टेशनों पर आधुनिक यात्री सुईधाय सुरी शित करने का निर्देश दिया इस दोरान निर्माल कारे में जुटे श्रमिकों और रेल यात्रियों से समवात किया श्रमिकों ने कहा कि नए भारत के नए स्टेशन के इंदिर्मार में अपना श्रम समर्पित करना सदैव याद रहेगा यात्रियों ने कहा कि पुनरविकास कारे पूल होने के बाद दोनों स्टेशनों का भवे सुरूप कोटा को नई पहचान दिलाएगा लोग सबाद्यक्ष ने स्वामी विवेकांदन को शद्धांजली अर्पित की है उन्होंने कहा कि भारत आज विश्यू का सबसे युवा देश है हमारे युवा विकसित भारत के संकल्प की सिधी में सबसे एहम उत्प्रेरक है नेसर यूथ डे पर युवाओं का आहوان है कि वे स्वामी विवेकांदन जी के विचारों से नई उर्जा वप्रेड़ा प्राप्त कर भारत को नई उचाईयों पर ले जाने के लिए स्वयम को समर्पित करें उन्होंने कहा कि स्वामी विवेकांदन जी द्वारा प्रज्वलिद अध्याद्म के दीप ने विश्च को आलोकित किया वसुधेव कुटमकम की भावना को सचक्त करने में भी उनका अहम योगदान रहा है वे सास्कृतिक पुनर जागरर के अगरदूद थे स्वामी विवेकांदन जी की जहनती पर हम उनके चर्णों में नमन करते हैं फिलहाल हमारे विशेश कारिकरम नैशनल इवेड्स में इतना ही आप देखते रहिए संसट टीवी नमस्कार कर दो कर दो